दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों एग्जिट पोल रिजल्ट 2019 एनडीए को मिल सकती है 300 से ज्यादा सीटें। राज्यों के हिसाब से पूरा आंकड़ा आपको बताएंगे, तो कृपया वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 में मोदी सरकार बनती दिख रही है। अभी तक मिले आंकड़ों के मुताबिक एनडीए को 300 सीटें मिलती दिखाई दे रही है। वहीं यूपीए 127 के पास सिमट सकता है। अब सबकी नजर 23 मई को आने वाले नतीजों पर है। 2019 में लोकसभा चुनाव में बीजेपी 435 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और वहीं बाकी उसके सहयोगियों के साथ बटी हुई थी, जबकि कांग्रेस कुल 420 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। बीजेपी की अगुवाई में एनडीए में इस बार 21 पार्टियां शामिल हैं। बिहार में उसको नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के आने से मजबूती मिली और वोट प्रतिशत के हिसाब से उसका पलड़ा भारी रहा। वहीं यूपीए में इस बार कांग्रेस की अगुवाई में 25 पार्टियां शामिल हैं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने माकपा महासचिव सीताराम चेचुरी से मुलाकात की है। शनिवार को उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, एनसीपी नेता शरद पवार और शरद यादव से मुलाकात भी की। इसके बाद उन्होंने लखनऊ में मायावती और अखिलेश यादव से मुलाकात की। माना जा रहा है कि कांग्रेस अब तीसरे मोर्चे की समर्थन से सरकार बनाने की कोशिश में जुटी हुई है। इसी बीच आई खबर में बीएसपी सुप्रीमो मायावती सोमवार को यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से भी मिलेंगी। हालांकि कौन किस ओर जाएगा अब 23 मई के आने के बाद ही पता चलेगा। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने दावा किया है कि पार्टी 300 से ज्यादा सीट करके सरकार जरूर बनाएगी। जी हां दोस्तों, आपको बताते हैं कि राज्यों के हिसाब से आंकड़े क्या हैं। यूपी की बात करें तो बीजेपी प्लस अपना दल गठबंधन को 80 में से 44 सीटें मिलती दिख रही हैं। वहीं सपा और बसपा आरएलडी को 34 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, जबकि कांग्रेस को 2 सीटें। उत्तर प्रदेश में पिछली बार बीजेपी की अगुवाई में 73 सीटें जीता था, उसमें से 71 सीटें बीजेपी के पास थी और 2 अपना दल को सीट मिली हुई थी। इस बार सपा और बसपा आरएलडी को मिला करके चुनाव लड़ा था, जिसका वोट बैंक मिलाकर के पूरे चुनाव में परेशान करता है। इस गठबंधन में यूपीए में 3 उपचुनाव जीते, कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ी थी। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के बारे में बात करते हैं तो बीजेपी को 7 और कांग्रेस को 4 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। मध्य प्रदेश के बारे में बात करें तो बीजेपी को 25 और कांग्रेस को 4 सीटें दिखाई दे रही है। मध्य प्रदेश में मुख्य लड़ाई कांग्रेस और बीजेपी के पास था और कांग्रेस को बीएसपी और सपा का समर्थन भी था। बात करें बिहार की तो बीजेपी एनडीए को 30 और आरएलडी कांग्रेस गठबंधन को 11 सीटें मिलती दिखाई दे रही है। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना को 36 सीटें और कांग्रेस एनसीपी को 12 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना और आरपीआई ने मिलकर के चुनाव लड़े थे, वहीं कांग्रेस ने एनसीपी के साथ मिलकर के चुनाव लड़े थे। बात करें हरियाणा की तो बीजेपी को 9 और कांग्रेस को एक सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। आपको बताते हैं कि यूपी के कागजात पर गठबंधन और जमीन की मजबूती आखिर इतनी क्यों है। बात करें राजस्थान की तो बीजेपी को 16, कांग्रेस को 3 और अन्य को 6 सीटें मिलती दिखाई दे रही है। राजस्थान में भी बीजेपी और कांग्रेस के बीच सीधी लड़ाई है, यहां भी बीएसपी ने कांग्रेस को समर्थन किया है। बात करें कर्नाटक की तो बीजेपी 19 और कांग्रेस प्लस जेडीएस को 7 और अन्य को 2 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। कर्नाटक में मुख्य लड़ाई बीजेपी और कांग्रेस जेडीएस के मुख्य चुनाव लड़ाई है। बात करें पश्चिम बंगाल की तो यह रोचक हो जाता है क्योंकि टीएमसी को यहां 27, बीजेपी को 13 और कांग्रेस को 2 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। यह राज्य बीजेपी को बहुमत ज्यादा मिली है। यहां पर बीजेपी के अलावा सत्तारूढ़ टीएमसी और कांग्रेस लेफ्ट गठबंधन के बीच त्रिकोणीय लड़ाई थी। उड़ीसा के बारे में बात करें तो एनडीटीवी पोल और पोल ऑफ के उड़ीसा में बीजेपी को 10, बीजेडी को 10 और अन्य को एक सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। इस राज्य को भी बीजेपी के बड़ी उम्मीद है। बात करें आंध्र प्रदेश की तो सत्तारूढ़ टीडीपी 9, वाईएसआर कांग्रेस 16 और बीजेपी को यहां पर कुछ खाता नहीं खोला है और न ही कांग्रेस को मिला है। बात करें असम की तो बीजेपी प्लस एजीपी को 9 और कांग्रेस को 4 और अन्य के खाते में एक है। बात करें दिल्ली की तो दिल्ली में आम आदमी पार्टी को आम आदमी पार्टी का सत्ता साफ होते दिखाई दे रहा है। यहां पर बीजेपी को 6 और कांग्रेस को 7 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। बात करें गुजरात की तो प्रधानमंत्री मोदी के गृह राज्य गुजरात में बीजेपी 24 और कांग्रेस को 2 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। तेलंगाना की बात करें तो टीआरएस को 14, कांग्रेस को 2 और बीजेपी को 1 सीटें मिलती दिखाई दे रही है। झारखंड की बात करें तो बीजेपी प्लस आजसू को 8, कांग्रेस प्लस जेएसएम को 5 और अन्य के खाते में 1 है। केरल के बारे में बात करें तो केरल में 13 और वामदल को 5 और लेफ्ट के बारे में 1 है। तमिलनाडु की बात करें तो एआईएमडीके प्लस बीजेपी को 11, एमडीके प्लस कांग्रेस को 26 और अन्य के खाते में 1 है। बात करें पंजाब की तो अकाली दल प्लस बीजेपी को 4, आप को 1 और कांग्रेस को 9 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं। बात करते हैं कि कौन सा सर्वे किसको दिया कितने सीटें। जी हां दोस्तों, रिपब्लिक प्लस सी वोटर ने एनडीए को दो सौ सतासी सीटें, वहीं यूपीए को 128 और अन्य के खाते में 123 सीटें। बात करें रिपब्लिक प्लस जन की बात तो एनडीए को 305 और यूपीए को 124 और अन्य के खाते में 113। टाइम्स नाउ जिसमें बात करें एनडीए को उसमें 306, यूपीए को 142 और अन्य के खाते में चौरानवे है। बात करें न्यूज नेशन की जिसमें से एनडीए को दो से लेकर के 290 के बीच में बताया है और यूपीए की बात करें तो 118 से लेकर के 126 के बीच में और अन्य के खाते में 130 से लेकर के 138 के बीच में। न्यूज़ 18 इंडिया आईपीआरओएस ने एनडीए को 336 सीटें, यूपीए को बेरासी और अन्य के खाते में 124 सीटें बताया है। वही बात करें सुदर्शन न्यूज की तो एनडीए 313, यूपीए 121 और अन्य के खाते में 108 सीटें हैं। आपको बता दें कि एनडीए में प्रमुख शामिल पार्टियां कौन सी है? भारतीय जनता पार्टी है, उसमें शिवसेना, जनता दल यूनाइटेड, लोक जनशक्ति पार्टी और अकाली दल और अपना दल। जी हां दोस्तों, आप बात करते हैं यूपीए में शामिल कौन सी पार्टियां हैं तो इसमें कांग्रेस है, जनता दल है, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी, हिंदुस्तान अवाम मोर्चा, लोकतांत्रिक जनता दल, national Congress party, Janata Dal, left party, DMK और केरल कांग्रेस इसमें शामिल है। ऐसे वो दल जो कभी भी साथ नहीं हो पाएंगे उसमें है Trinamool Congress, Aam Aadmi party, Samajwadi party plus Bahujan Samajwadi party, Telangana Rashtra Samithi और नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और बीजेडी। यह पार्टियां जो है वो कभी भी दूसरे के साथ गठबंधन नहीं बना सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत में चुनाव के ओपिनियन पोल के नतीजे आ चुके हैं और जो पहले की सरकार थी यानी मोदी सरकार थी उसी का अब भी होने का दावा किया जा रहा है। अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया में तो यह बिल्कुल ही अलग है। जी हां दोस्तों, सभी ओपिनियन पोल ने बताई थी बड़ी जीत और नतीजा बिल्कुल ही उल्टा हुआ। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में हुए चुनाव के नतीजे आ गए हैं और यहां पर प्राइम मिनिस्टर स्कॉट मॉरिसन के नेतृत्व वाली लिबरल नेशनल गठबंधन पार्टी आश्चर्यजनक तरीके से जीत दर्ज कराने में सफल रही है। रिजल्ट से हैरानी इसीलिए है क्योंकि ओपिनियन पोल में यह बताया गया था और संभावना जताई गई थी कि विपक्षी लेबर पार्टी को चुनाव के छह वर्ष बाद भी जीत हासिल होगी। पीएम स्कॉट मॉरिसन ने नतीजों के बाद मतदाताओं को शुक्रिया अदा भी किया। लेबर पार्टी के नेता will shorten ने हार स्वीकार करते हुए उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। वोटों की गिनती का काम अभी जारी है। यहां पर लिबरल नेशनल गठबंधन को एक सौ इक्यावन सीटें वाली संसद ने छिहत्तर सीटें मिली थी। वहीं लेबर पार्टी के हिस्से में लगभग 70 सीटें आई हुई थी। वहीं लिबरल पार्टी को 77 सीटें मिली हुई थी। तो फिर वह अपने दम पर सरकार बनाने में कामयाब होगी। ऑस्ट्रेलियन लिबरल पार्टी को एग्जिट पोल में आगे दिखाया गया था। साल 2016 में तय हुए हर ओपिनियन पोल में पार्टी को सत्ता में वापसी का हकदार करार दे दिया गया था, लेकिन नतीजों से शॉर्ट हैरान और दुखी है क्योंकि शनिवार रात उन्होंने अपने इस पद से इस्तीफा दे दिया। जब इनसे पूछा गया कि आखिर कहां क्या गलती हुई तो उन्होंने बस इतना ही कहा, हम जरूरी वोट हासिल नहीं कर पाए। पार्टी ने टैक्स और क्लाइमेट चेंज को लेकर के जोरदार अभियान प्रचार किया। विशेषज्ञों की माने तो वोटिंग के सबसे अंत में जनता ने मॉरिसन के पक्ष में जमकर के वोटिंग की। आखिरी राउंड की वोटिंग में मॉरिसन और शॉर्टेन के बीच करीबी मुकाबला था, लेकिन वोटर्स ने तय कर लिया था कि देश की कमान मॉरिसन के हाथों में सौंपी जाएगी। उन्होंने कहा कि वह वोटर में शुक्रगुजार हैं और जो उनके पार्टी पर भरोसा जताया है। उन्होंने अपने समर्थन में कहा है कि वह हमेशा चमत्कार में यकीन रखते हैं। मॉरिसन की पार्टी को बहुमत से करीबन वोट हासिल हो चुके हैं।
यहाँ हर तीन साल में आम चुनाव कराए जाते हैं, तो वर्ष 2007 के बाद यहाँ पर भी प्रधानमंत्री अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए थे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर एग्जिट पोल रिजल्ट 2019। बंगाल में एग्जिट पोल में बीजेपी को फायदा, तो ममता बनर्जी ने दिया जवाब। लोकसभा चुनाव 2019 में रविवार शाम जारी ज्यादातर एग्जिट पोल के अनुसार एक बार फिर से भाजपा नीत राजग बहुमत में केंद्र में सरकार बनाएगा। वहीं पश्चिम बंगाल में बीजेपी को पिछली बार के मुकाबले फायदा ज्यादा दिख रहा है। रिपब्लिक टीवी सी वोटर की माने तो बंगाल में एनडीए को 18 से लेकर के 26 सीटें, वहीं टीएमसी को 13 से लेकर के 21 और यूपीए को 3 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं टाइम्स नाउ वीएमआर सर्वे में बीजेपी को 11, कांग्रेस को 2 और टीएमसी को 28 और अन्य को शून्य मिल सकता है सीटें। एग्जिट पोल में आने के बाद ममता बनर्जी ने एग्जिट पोल रिजल्ट आने के बाद ममता बनर्जी ने दिया है बयान। ममता बनर्जी ने कहा है कि वह एग्जिट पोल के गॉसिप पर विश्वास नहीं करती है। उन्होंने कहा है कि योजना हजारों ईवीएम में हेराफेरी करने या बदलने की है। मैं सभी विपक्षी पार्टियों से एकजुट मजबूत होने की अपील करती हूं। हम इस लड़ाई को एक साथ मिलकर के लड़ेंगे। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के लिए सात चरणों में मतदान 11 मई से 19 मई तक चला। वोटों की गिनती और साथ ही परिणामों की घोषणा 23 मई को होनी है। लोकसभा में कुल 542 सीटें हैं और बहुमत के लिए किसी भी पार्टी या गठबंधन को कम से कम दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए।